जी वेलकम है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल Ahamad Technology पे। आज है 17 सितंबर और कल है 18 सितंबर, और 18 सितंबर को ओ लेवल के लास्ट प्रैक्टिकल है, यानी इसके बाद ओ लेवल के प्रैक्टिकल नहीं होंगे। क्वेश्चन ये है आपका कि जिन बच्चों का थ्योरी का पेपर हो गया था लेकिन वो किसी कारण से प्रैक्टिकल नहीं दे पाए या उनका प्रैक्टिकल छूट गया है, तो क्या उनको दोबारा से थ्योरी का भी पेपर देना होगा या केवल नेक्स्ट सेशन में प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम देना होगा? तो ये आपका डाउट है। तो जिस बच्चे ने थ्योरी का पेपर दिया था, चाहे उसका किसी भी मॉड्यूल का एग्ज़ाम हो थ्योरी का, जिसमें 100 एम सी क्यू क्वेश्चन पूछे गए थे इस बार और 90 मिनट का आपको टाइम मिला था, तो जिसने वो एग्ज़ाम दिया था और प्रैक्टिकल का ये पेपर छोड़ दिया है, चाहे वो किसी भी मॉड्यूल का हो, तो आपको फिर से अपना थ्योरी का भी पेपर देना पड़ेगा नेक्स्ट सेशन में। जनवरी 2024 में आपके एग्ज़ाम होंगे। तो ये बात आपको समझनी है। जिस बच्चे ने थ्योरी का पेपर दिया और प्रैक्टिकल का पेपर छोड़ दिया है, उसको दोबारा से दोनों पेपर देने होंगे, दोनों पेपर लॉक करने होंगे। और ये पेपर होंगे कब आपके? जनवरी 2024 में फिर से एग्ज़ाम होंगे, फिर से आपको थ्योरी का और फिर से आपको प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम देना होगा। इसमें टोटल ओवरऑल जो एवरेज चाहिए पास होने के लिए 50% का ओवरऑल एवरेज चाहिए अगर आपको पास होना है ओ लेवल के किसी भी मॉड्यूल में। अगर आपके 49% भी बनते हैं तो आपको फेल कर दिया जाता है एफ ग्रेड के साथ, और 50% पे आपको डी ग्रेड दिया जाता है, जो कि ओ लेवल में सबसे छोटा ग्रेड माना जाता है, ठीक है। उसके बाद आपको सी ग्रेड मिलता है, उसके बाद बी, ए और फिर एस जो सबसे बड़ा ग्रेड है ओ लेवल में, ठीक है ना। तो आपको दोनों एग्ज़ाम देने होंगे अगर आपने कोई एक एग्ज़ाम छोड़ दिया है, चाहे आपने थ्योरी का छोड़ा हो या आपने प्रैक्टिकल का छोड़ा हो, क्योंकि दोनों को मिला के ही आपको पास किया जाता है। उम्मीद है आपको इसमें अब कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर आपको और किसी में डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको वहाँ पर ज़रूर मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।